Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो all the class 10th and 12th students, देखो गाइस, हम लोगों ने अपनी स्ट्रैटेजी जो है बोर्ड एग्जाम के लास्ट थर्टी डेज की डिस्कस कर ली है। मैंने टेंथ की स्ट्रैटेजी भी अपलोड कर दी है जिसमें मैंने आपको हर एक सब्जेक्ट को विद इन थर्टी डेज कंप्लीट करने का एक प्रॉपर प्लान बता दिया है। And twelfth class humanity students को मैंने प्लान बता दिया है। एंड आई वांट बाकी स्टूडेंट्स भी class12 के अपने अपने लिए एक परफेक्ट अपना जो है प्लान रेडी कर लीजिए, अपने आप को अवेयर कर लीजिए कि आपका कितना सिलेबस लेफ्ट है, कितना सिलेबस जो आप ऑलरेडी कर चुके हो, यू नीड Revision, और किस तरीके से आप सैम्पल पेपर सॉल्व करोगे और अपने टाइम को मैनेज करोगे। एज पर अगर आपने मेरी स्ट्रैटेजी फॉलो नहीं करी है तो आप अपने हिसाब से अपना प्लान ज़रूर बना लीजिए। Guys now this is the chance you are having, okay. बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आज मैं आपको बताने वाली हूँ, तीन आपके एग्जाम से रिलेटेड जो इस समय पे आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है। गाइज आप मान लो this is the chance you are having to complete your syllabus, to revise it, to finalize everything. I know जिस दिन datesheet अनाउंस होती है, अगर मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बताऊँ तो जब datesheet अनाउंस हुई थी तो कई बार ना जिन स्टूडेंट्स का सिलेबस कंप्लीटेड भी होता है वो भी पैनिक में आ जाते हैं gap days को देखकर एनालाइज करके, और जिन्होंने नहीं पढ़ा होता है अच्छे से वो तो डेफिनेटली पैनिक में आ जाते हैं। तो फर्स्ट थिंग गाइस, मैंने अभी जब रिसेंटली स्ट्रैटेजी भी अपलोड करी है तो कमेंट सेक्शन में बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा दीदी ये कैसे फॉलो हो पाएगा, हम कैसे करेंगे, वी आर थिंकिंग दैट नहीं हो पाएगा हमारे से, अब इतना सारा सिलेबस है, एक दिन में एक चैप्टर, हम सब चीज़ें कैसे करें, अब तो हो ही नहीं सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये नेगेटिव अप्रोच, ठीक है, this is a total negative approach guys. You are having thirty days अभी होंगे और टेन डेज आपके पास फेब्रुअरी के हैं, ठीक है।
Thirty days
अब दिस इज योर चांस कि आप सोचो आपसे नहीं हो सकता और आप ये थर्टी डेज में भी कुछ ट्राई ना करो और मेहनत ना करो। और एक वो स्टूडेंट होगा जो, जो कुछ भी हुआ है सब कुछ भूल के ये थर्टी डेज में, या जिसने पढ़ा भी था अब वो इन थर्टी डेज को ओवर कॉन्फिडेंस में आके वेस्ट नहीं करेगा और इनको क्या करेगा, यूटिलाइज करेगा अपनी पढ़ाई में। तो एक चीज़ समझ लीजिए, ये नेगेटिव थॉट हटा दो, मेरे से नहीं हो पाएगा, ये स्ट्रेटेजी मेरे से फॉलो नहीं होगी, मेरे कहाँ अब निन्यानवे और नब्बे आ जाएंगे, अब तो इतना सा समय बचा। I know and I am telling you there will be people around you who will be telling you that you will not be able to do it. Okay, आपको कई लोग ऐसा बोलेंगे अब नहीं हो सकता, अब तो समय निकल गया, अब आप पढ़ के नहीं ला पाओगे, it's January now, it's thirty days, it's twenty days, ignore them. आपको सिर्फ जो मैं कह रही हूँ वो सुनो, ठीक है, because I know you can do it, ठीक है। आप अच्छे तरीके से मेहनत करोगे, अरे हमारे से गलती हुई है कि हमने अपना टाइम वेस्ट कर दिया, तो आपको उसको रिकवर करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि अगर कभी ऐसा होता है गाइस कि आपका अगर कोई, आपका कोई फेवरेट मूवी है या कोई फेवरेट सीरीज का कोई एपिसोड अगर मिस हो जाता है तो क्या do you leave that thing? No, तो मैं इतना ज़्यादा होता है कि यार कैसे भी टाइम निकाल के ना ट्यूशन के बीच में, स्कूल से आने के बाद वाली या सोने से पहले पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे की वो मेरा एक एपिसोड बच गया था, मैं उसको देख लूँ, मैं उसको कंप्लीट कर लूँ। अरे यार वो मूवी तब आई थी, मैंने उस समय मेरे एग्जाम से रिलेटेड नहीं देखी थी, मैं तो एग्जाम्स के बाद उसे डेफिनेटली देखूँगा। तो इस तरीके का जैसे हम उन चीज़ों के लिए करते हैं ना कि हाँ भैया, बट ये जो पढ़ाई है ना, ये इस, ये वाला आपको टेंडेंसी आप अपनी पढ़ाई के लिए लानी है। ठीक है, मेरे से पहले चैप्टर नहीं हुआ, नहीं हुआ, कोई बात नहीं, अब मेरे को वही चीज़ों को कंप्लीट करना है, ये नहीं सोचना अरे नहीं करेंगे। अब ये नेगेटिव अप्रोच अगर आप रखोगे तो पढ़ते हुए आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला, आपको पढ़ते हुए यही लगता रहेगा यू आर स्टडिंग चैप्टर, आप पूरे अपने को फोकस के साथ पढ़ो, आप पूरी कोशिश मेहनत से पढ़े हो, बट आपके दिमाग में कहीं ना कहीं अगर वो नेगेटिव थॉट बैठ चुकी है that you will not be able to do it because only some days are left with you, तो नहीं। थर्टी डेज हैं, किसी पे फोर्टी डेज भी होंगे, एग्जाम के gap days भी होंगे, तो be very happy guys, be very confident, have a positive mindset in your mind, ठीक है। ये नेगेटिव थिंग अपने दिमाग में मत डालो, you will not be able to do it. एक पॉजिटिव माइंड रखो, ठीक है, अपने आसपास पॉजिटिविटी रखो और अपनी जो है ऐसी प्लानिंग करो कि नहीं भैया मैं तो करके दिखाऊंगा, मैं सिलेबस कंप्लीट Revision सब करके दिखाऊंगा, मैंने लाने हैं नाइन्टी, मैंने खुद से जो वादा किया था मैं आपकी बार इस वादे को नहीं तोड़ने वाला हूँ। ये चीज़ आप समझ लीजिए। अब दूसरी चीज़ जो है, आपकी datesheet अनाउंसेस हो चुकी है, ठीक है। अब दूसरी चीज़ जो सबसे ज़्यादा जरूरी है, आपकी datesheet आपके फ़ोन में होगी, आपके लैपटॉप में होगी, आपके किसी भी डिवाइस में datesheet होगी, ठीक है। आपको स्कूल से जो है अपने डायरी में शायद datesheet नोट डाउन कर लियो, ठीक है, वेल डन है। बस अभी जो है आपका जो मेजर टास्क है वो नहीं हुआ गाइस। आपका टास्क कंप्लीट तब होगा जब आप datesheet को ऐसे पेपर पे मेंशन करेंगे और अपनी पढ़ाई वाली वॉल पे अपने सामने यूं लगाएंगे। एंड मैं लेट हो गई ये datesheet की वीडियो बनाने में, इसलिए लेट हुई हूँ क्योंकि I wanted कि पहले मैं आप लोगों को स्ट्रैटेजी बता दूं कि आप लोगों को स्ट्रैटेजी दिमाग में आ गई है भैया महीने भर में ऐसे ऐसे हम अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं, इट इज़ पॉसिबल, हमें अब समझ में आ चुका है, ठीक है। अब बात आती है कि भैया वो स्ट्रैटेजी बनाने के बाद वो सिर्फ ऑन पेपर्स ही नहीं रह जानी चाहिए, वो इम्प्लीमेंट भी होनी चाहिए। तो उसके लिए we have to create that atmosphere, we have to create that mindset that वो सब चीज़ें कंप्लीट हो। तो अब बात आती है गाइस आप लोगों की datesheet की। Now this is a must do thing for all my प्यारे प्यारे भाई बहनों। तो नाइन्थ एंड इलेवेंथ के भी अगर कुछ स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप लोगों की भी अगर फाइनल एग्जाम की datesheet आ गई है तो you can also follow this step and specially to all my twelfth and tenth वाले भाई बहनों। You know जो मेरी datesheet है class12 की, वो अभी भी उस रूम में जहाँ मैं पढ़ाई करती थी, जो अलमीरा थी, वहाँ पे अभी भी है। एंड मैंने एक बार एक शॉर्ट में सीक्रेट रूम वाली वीडियो में जहाँ पे मैं पढ़ाई करती थी आप लोगों को दिखाया भी था that guys look at this, ये वो datesheet अभी भी मुझे उस datesheet को देख के याद आता है। थैंक गॉड गाइस, अ, मतलब इतना मेमोरेबल चीज़ें मुझे वो लगती है कि येस थैंक गॉड मैंने पढ़ाई करी, मैंने मेहनत करी and I got that percentage, ठीक है। I was the topper of class tenth also and twelfth also. तो मुझे बहुत मेमोरेबल लगता है वो टाइम कि थैंक गॉड मैंने प्रिपरेशन करी, मैंने मेहनत करी और मैंने ये नहीं सोचा कि I will not be able to do it या समथिंग लाइक that, ठीक है। मेरा तो सिलेबस पहले ही कंप्लीट हो गया था, कंप्लीटेड था, मैं एक बार रिवाइज भी कर चुकी थी datesheet अनाउंस होने से पहले, बट तब भी गाइस जब datesheet आई थी तो पैनिक मोड मेरा भी ऑन हुआ था, मैं भी डर गई थी क्योंकि मेरा optional exam and economics exam के बीच में एक भी दिन का गैप नहीं था।
सिलेबस तो ना
So I was very worried कि भैया मैं इकोनॉमिक्स का एग्जाम देकर आऊँगी तो उसके बाद मेरे को तो टाइम ही नहीं मिलेगा इस ऑप्शनल को मुझे रिवाइज करने के लिए बिल्कुल भी। तो आई वॉज वेरी स्केर्ड क्या करेंगे। तो मैंने जब datesheet अपनी अच्छे तरीके से प्लान करी, मैंने अपने फाइव डेज रिजर्व में रखे रखे थे कि भैया ऑप्शनल को पूरे पाँच दिन ऐसे अपने टिप्स पे कर लूँगी कि उस दिन मेरे को ऑप्शनल की बिल्कुल टेंशन नहीं होगी, बिकॉज मुझे पता था कि मैं इको के एग्जाम से पहले जो है ऑप्शनल नहीं जो है उसको पढ़ूंगी, ठीक है। तो मैंने पहले से ही इतने अच्छे से ऑप्शनल को अपने टिप्स पे कर लिया था कि इको के एग्जाम से पहले लगातार पाँच दिन मैंने इको पढ़ी थी और फिर बस ऑप्शनल से एक दिन पहले मुझे Revision की ज़रूरत पड़ी थी, इतने अच्छे से मैंने पहले ही कर लिया था। तो दैट वाज ऑल बिकॉज कि मैं अवेयर थी कि अच्छा ऐसे मेरे gap days हैं और मैंने उसको प्लान करके उस तरीके से अपनी पढ़ाई कर ली थी। तो that's what I want to tell you guys, आप अपनी datesheet अभी मेंशन करो, आपके फ़ोन में है, टैबलेट में है, कुछ, कुछ फ़ायदा नहीं मिलेगा उसका आपको, आप भूल जाओगे। अपनी पाँच से छः datesheet बना लो, एक यहाँ रूम की वॉल पे लगा लेना, एक अलमीरा पे लगा लेना, एक अपनी ना हम गलत datesheet भी लिख देते हैं तो, तो भाई तुम्हारे घर में हर एक को पता तुम्हारे इंग्लिश का एग्जाम कब है, एसएसटी का कब है, और सभी को पता हो भाई किस किस डेट पे तुम्हारे एग्जाम है, कि अगर आप भी टाइम वेस्ट करो तो आपको आपके जो है घर वाले बोले भाई टाइम वेस्ट नहीं है, पढ़ने बैठ जाओ, ठीक है।
कभी कभी
तो अच्छे तरीके से, और आपके पेरेंट्स को भी पता हो आपका कौन सा एग्जाम किस डे पे, क्योंकि कभी गलती से ऐसा ना हो कि आप अपने किसी और एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, एग्जाम आपका किसी और डेट का है। Each and every one of your family also should know your datesheet, ठीक है। और अपनी datesheet तो बाय हार्ट लर्न कर लो, लिख लो अपनी datesheet को, सबको बता दो, अलमीरा पे भी datesheet लगा दो, हर जगह पे पाँच से छः कॉपीज़ बना लो खुद से, ये नहीं फोटो स्टेट करा के नहीं, खुद से आपको अपनी datesheet बनानी है।
जो है सीनियर
इस जो टाइम है आपके पास इसकी वैल्यू को समझना है, और जो है जब टाइम की वैल्यू को समझ जाओगे ना तो एक एक मिनट को आप यूटिलाइज करोगे, फिर सिलेबस कंप्लीट भी हो जाएगा, रिवाइज भी हो जाएगा, आप सैम्पल पेपर भी सॉल्व कर चुके होगे और आप टॉपर भी बन जाओगे। हमारा दिक्कत ही क्या रहती है, हमारे पास टाइम होता है इतना सा और हम उसको वेस्ट कर देते हैं, फिर हम बाद में परेशान होते हैं काश हम पहले पढ़ लेते। तो उसके लिए guys write down your datesheet। ये देख सकते हो आप, मैंने class10 का datesheet का ये पेपर रेडी कर दिया है। अब मैं यहाँ पे class10 के स्टूडेंट्स की datesheet बनाऊंगी। उसके बाद मैंने ऐसी, तो मैंने अब की बार पर्पल शीट्स लिया, लास्ट टर्म वन में भी मैंने पर्पल शीट्स पे datesheet बनाई थी, तो अब की बार मैंने पर्पल शीट्स लिए। यहाँ पे मैं अभी जो है आप सब लोगों की जो मेरा स्टडी रूम है वहाँ पे तो मैंने क्रिएट कर ही दिया जो नीचे है। अब यहाँ पे भी जो हमारा ये एरिया है यहाँ पे भी मैं सारी डेट शीट्स को पेस्ट करने वाली हूँ, सो दैट जब भी हम कोई सिमरन टॉक सेशन करें, जब भी हम कोई नाइट ऑल टॉक सेशन करें, लाइव स्टडी बडी सेशन करें, तो हमारा ध्यान यही रहे भैया हमारे पास गोल है, हमारी datesheet हमारे सामने, हमारे पास इतना बड़ा टारगेट है 99% अचीव करने का, तो no time waste, no tension, no negative thoughts, we have to study. ये बात हमें समझ में आ जाए। तो प्लीज़ आप लोग अपने, अब कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी तक सारी datesheet अपनी मेंशन करके जैसे मैंने बताया लिख ली थी, तो वो ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। आई होप काफ़ी स्टूडेंट्स ने लिख ली होगी, जिन्होंने नहीं लिखी थी प्लीज़ लिखो एक पूरा प्रॉपर वे में, जितने डेज हैं, जो, जो भी आपके जो सब्जेक्ट्स हैं उनका नाम लिखो, उनकी डेट लिखो, बीच में ब्रैकेट में आप साइड में ना जो gap days हैं वो भी लिख देना। तो अभी मैं आपकी datesheet क्रिएट करूंगी, I am not creating in this video, पर जब मैं क्रिएट कर रही होंगी ना अभी यहाँ पे, तो मैं ना तब इसको रिकॉर्ड कर लूँगी and I upload it in a short column या फिर एक वीडियो में मैं अपलोड कर दूँगी जब मैं आप लोगों की datesheet बनाऊंगी। तो ठीक है, तो अभी मैं फ़ोन लेकर आ गई थी और ये datesheet है और भी कलर शीट्स की मुझे ज़रूरत पड़ेगी and I create datesheet of class10 और class12, ऑल द स्ट्रीम्स की datesheet मुझे बनानी है, तो तब मैं उसको अपलोड कर दूंगी, वीडियो रिकॉर्ड कर लूँगी बनाते हुए। तो Do mention subjects और उसके बाद जो है डेट बहुत ध्यान से कॉपी करना, ये नहीं कि आप गलत डेट लिख दो, दो बार जो है उसको टैली कर लेना। और साथ ही के साथ में गाइस आप जो उसके ब्रैकेट में है gap days भी लिख लेना कि बच्चे बीच में suppose करके बता रही हूँ हाइपोथेटिकली इतने डेज़ का गैप मुझे मिल रहा है और उसके आगे वाला अगला मेरा पेपर ये है तो दो दिन इसमें इतनी पढ़ाई कर लूँगा।
Exam English
ये प्लानिंग अभी करके रख लो, ये प्लानिंग पंद्रह दिन बाद नहीं होगी कि पंद्रह दिन बाद आपको रियलाइज़ हो रहा हो अरे भैया gap days तो है ही नहीं, इन gap days में तो ये वाला Revision करना है और आप ये दस दिन वेस्ट कर दो लाइटली लेके। तो इसके लिए आज अभी कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने datesheet लिख ली, कमेंट सेक्शन में बता देना। इस तरीके से पेपर पे कौन-कौन datesheet बना के लिख चुका है प्लीज़ आज कमेंट सेक्शन में बता देना। और जिन्होंने नहीं लिखी है वो ये वो डेफिनेटली आज अपनी अपनी डेट शीट्स को यहाँ पे क्रिएट कर लेना, ठीक है।
नहीं बनाई आज।
अब datesheet आप लोग डेफिनेटली क्रिएट कर दोगे। दूसरी चीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। पहली चीज़ मैंने आपको क्या कही है, don't surround yourself with negative thoughts, ठीक है। Don't think that you will not be able to do it, definitely you will be able to do it. Have a positive attitude. Next is be aware. As positive attitude से सिर्फ कुछ नहीं होगा, मेहनत हमें ही करनी पड़ेगी। तो मेहनत करने के लिए क्या होगा कि हम अपना टाइम वेस्ट ना करें और ध्यान अपनी पढ़ाई पर रखें। तो उसके लिए आप पूरा अपना एटमॉस्फेयर ऐसा बनाओ, datesheet अपने सामने रखो, आपको टाइम की वैल्यू पता चले, आपको पता चले कि आपको कितनी पढ़ाई अभी करनी है और आपके पास ये बेस्ट मोमेंट है अपना जो है स्कोर और टारगेट उसको अचीव करने के लिए, ठीक है। अब जो है datesheet से तो आपको टाइम की इंपॉर्टेंस पता चल जाएगी, ठीक है भैया ये टाइम है मेरे पास, डन। अब datesheet के बाद दूसरी चीज़ है your study GPS. बहुत सारे स्टूडेंट्स ने स्टडी जीपीएस क्रिएट कर रखा है, I have seen काफ़ी स्टूडेंट्स ने मुझे पिक्चर्स भी सेंड करी थी, तो वेरी गुड। बट अब टाइम आ गया गाइस कि आप अपना फ्रेश स्टडी जीपीएस बनाइए। ये स्टडी जीपीएस आज जो है गाइस, अ, मैंने इसीलिए मैंने स्टूडियो में आई थी because I wanted कि मुझे इतने सारे चैप्टर्स के Revision बैचेस ऑन करने हैं और कभी-कभी ना मैं खुद ही कंफ्यूज हो जाती हूँ what to do. अच्छा आज इंग्लिश पढ़ा दूँ, अभी एसएसटी का ये बचा है और उसके बाद मुझे पॉलिटिकल का ये बैच शुरू करना है, उसकी वीडियो को कभी-कभी इवन I got confuse. तो उसके लिए मैं भी अपना स्टडी जीपीएस बना रही हूँ कि मुझे कौन सी वीडियो अपलोड करनी है, किसका चैप्टर बनाना है, किसका Revision बनाना है। और वैसे ही आप लोग भी कभी-कभी हमें पता ही नहीं होता कौन सा सब्जेक्ट हमारा पीछे चल रहा है, कौन सा सब्जेक्ट हमें आता है अच्छे से, तो ठीक है भैया इसको, अ, जो है अभी साइड में रखते हैं और थोड़ा दूसरा सब्जेक्ट को Revision कर लेते हैं। कभी-कभी we do we forget about all these things, कभी-कभी we end up confusing our self. तो उसके लिए study GPS is a must thing. सामने आपका रिकॉर्ड भी रहता रहेगा। अब भैया यहाँ होनी चाहिए datesheet, यहाँ होना चाहिए स्टडी जीपीएस। स्टडी जीपीएस बनाने के लिए कल एक वीडियो अपलोड करूँगी, प्रॉपर तरीके से आपको मैं, अ, बोर्ड पे स्टडी जीपीएस बना के दिखाऊँगी। आप लोग अपना स्टडी जीपीएस बनाना और इस तरीके से datesheet के बराबर में स्टडी जीपीएस लग जाना चाहिए। जितने भी स्टूडेंट्स थे ना, मैंने बहुत कॉमेंट देखा स्ट्रैटेजी वीडियो में दीदी, टाइम टेबल वीडियो में भी देखा, मैंने एक जनवरी वाली वीडियो में भी देखा, दीदी हमें लग रहा है हमसे नहीं हो पाएगा। तो गाइज don't worry, ठीक है, वी I am telling you you will be able to do this. Panic नहीं करना है बिल्कुल भी। जो मैं बता रही हूँ आप उस ट्रिक को फॉलो करो और आपका सिलेबस कंप्लीट होगा और आप खुद कहोगे थैंक गॉड मैं का जो ये मेरे डेढ़ महीने थे मेरे पास, मैंने उसमें ये नहीं सोचा I will not be able to do it, और मैंने मेहनत करी और आपके मार्क्स आएंगे, आई एम टेलिंग यू।
ये आखिरी
तो उसके लिए जो है इन सब बातों को भूल जाओ और ये दो ट्रिक तो आपको ज़रूर करनी है। datesheet अपने आमने सामने रखनी है, दूसरा स्टडी जीपीएस बनाना है जो मैं कल दोबारा जो है बोर्ड पर बनाऊंगी, बिकॉज कई बार मैं आपको कह देती हूँ स्टडी जीपीएस बना लो, ठीक है, बट आई डोंट नो आप में से कितने स्टूडेंट्स ने बनाया है, बट नहीं, कल मैं वीडियो अपलोड करूंगी। एक ऐसी शीट अपने पास रख लीजिए और स्टडी जीपीएस बना लीजिए। हो सके तो कलर्ड शीट्स ले आइए, नहीं तो ये जो ए फोर साइज शीट होती है उस पर भी आप बना सकते हो, ठीक है। तो अपनी ए फोर साइज शीट है, नहीं तो कोई रजिस्टर भी ले सकते हो रूल्ड पेजेस का, भैया वहाँ लिख लो datesheet. datesheet की पाँच चार कॉपीज़ बना लो अपने लिए, हर जगह पे पेस्ट कर दो, ठीक है। अगर आप दीवार पे पेस्ट नहीं कर सकते हो तो एक काम कीजिए, आप अपनी किसी नोटबुक के ऊपर पेस्ट कर लीजिए। सपोज करो आपके घर में जो है आप दीवार पे नहीं पेस्ट कर रहे हो तो एक कॉपी ले लो अपनी और कॉपी के ऊपर datesheet को पेस्ट कर दो और उस कॉपी को इस तरीके से सामने लगा लो। जैसे एक बुक ले लीजिए अपनी, ठीक है, एनसीईआरटी मत लेना, जो आपकी बुक है जिसको आप इतना यूज़ नहीं करो, चाहे अपनी कोई क्लास पहले वाली क्लास की कोई भी बुक ले लेना या कोई रजिस्टर ले लो दैट यू आर नॉट यूजिंग, आप उसके ऊपर अपनी datesheet को ऐसे पेस्ट कर लो, ठीक है।
आप कि
If you can not paste it on the wall, datesheet को उस बुक के ऊपर पेस्ट कर लो, रजिस्टर के ऊपर, एंड उसको अपने स्टडी टेबल पे अपने सामने ऐसे लगा लीजिए वॉल की सपोर्ट से, so that it's in front of you and you know how much time you are having and you are studying, ठीक है। तो प्लीज़ गाइज अपना datesheet और अपनी स्टडी जीपीएस जो है रेडी कर लीजिए। जो स्ट्रैटेजी मैंने बताई है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो स्ट्रैटेजी वीडियोस को जाके देख लो।
अब
Last but not the least, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। एक बात और मुझे आपसे करनी है, बट वो मैं आपकी ये datesheet स्टडी जीपीएस बनवाने की बात करूँगी, that is regarding your notes. कभी कभी ऐसा होता है स्टूडेंट्स सिर्फ लर्न करते रहते हैं, मगअप करते रहते हैं और एग्जाम टाइम में हमें परेशानी होती है, हम आंसर फॉर्म नहीं कर पाते। तो उसके लिए I create a perfect video जहाँ मैं आपको बताऊंगी सिंपल नोट मेकिंग एनसीईआरटी से देख के नहीं करनी है, कैसे आप बहुत सिंपल वे में अपने ये Revision नोट्स बना सकते हो जो एग्जाम से एक दिन पहले आप बस पढ़ोगे and you will be scoring 99%। तो कितने स्टूडेंट्स को नोट मेकिंग की वीडियो चाहिए? नोट मेकिंग नहीं होगा, बहुत अलग टेक्निक है जो मैं बताऊंगी आपको। तो कितने स्टूडेंट्स को वीडियो चाहिए मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में। तो मैं चलती हूँ, bye bye, take care, best of luck. And class tenth and twelfth students, मैंने Revision बैचेस ऑन कर रखी है, class10 इंग्लिश का, class10 एसएसटी का, class10 पॉलिटिकल साइंस एंड class12 हिस्ट्री, class12 इंग्लिश भी अभी आने वाला है। तो go and check out my channel, I am uploading, मैंने प्रीमियर पे पंद्रह पंद्रह बीस बीस वीडियोस लगा रखी हैं, तो go and set a reminder there.
so go and check out.
Regularly I am uploading 5 videos of each and every मेरी क्लास का मिक्स करके, तो go and attend those premieres, go and attend those important question sessions, they will be helping you a lot. तो bye bye, take care, best of luck. datesheet ready कर लेना, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अभी मैं datesheet बनाऊंगी तो मैं उसको भी रिकॉर्ड कर लूँगी and I will be uploading it. Okay, तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।